पाथाखेड़ा थाना अंतर्गत समीपस्थ ग्राम छतरपुर निवासी 10 वर्षीय छात्रा आसीना तवा नदी में डूब गई। घटना शनिवार सुबह करीब साढ़े सात बजे उस वक्त की है, जब आसीना अपनी सहेली रागिनी के साथ हर रोज की तरह आज सुबह नदी पर नहाने गई थी। इसी दौरान रागिनी और आसीना पानी के बहाव में बह गई। रागिनी जैसे तैसे बहकर करीब 50 मीटर दूर पानी से बाहर निकल गई, लेकिन आसीना का अब तक कोई पता नहीं चला। सूचना मिलते ही बड़ी संख्या में ग्रामीण मौके पर पहुंचे। वहीं पुलिस भी घटनास्थल पर पहुंची। ग्रामीणों और गोताखोरों द्वारा तवा नदी में करीब 50 मीटर की दूरी तक सर्चिंग की जा रही है। दोपहर 12 बजे तक मौके पर पुलिस, गोताखोरों और ग्रामीणों द्वारा काफी तलाश की गई, लेकिन आसीना का पता नहीं चला। वहीं बैतूल से तवा नदी में सर्चिंग के लिए एनडीआरएफ की टीम रवाना हो गई और आसीना के पिता सुमार सिंह ध्रुवे ने बताया कि सात बजे बेटी घर से नहाने निकली थी। ग्रामीणों ने बताया कि हर रोज गांव के लोग नदी में नहाते हैं। घटना के बाद भी ग्रामीण नदी में नहाते रहे। TIME8 के लिए Madhya Pradesh के पाथाखेड़ा से कालिदास चौकसे की रिपोर्ट।